हर घर तिरंगा, हर हाथ तिरंगा, ये एक ऐसा मंत्र है जिसे कई सालों से लोग मानते आ रहे हैं और घर में भगवान नहीं बल्कि तिरंगा में अशोक चक्र की जगह आज भी चरखा लगा हुआ है और तिरंगा के साथ साथ महात्मा गांधी की भी पूजा की जाती है, तभी कोई भी इस गांव में अन्न ग्रहण करता है। जी हां, देश में अमृत महोत्सव के शुभ अवसर पर हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत इसी साल से हुई है। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे समुदाय के बारे में बताएंगे जो हमारे ही देश में रहते हैं और वो आज से नहीं बल्कि आजादी के पहले से ही हर घर तिरंगा हर हाथ तिरंगा मंत्र को अपनाकर बिना तिरंगा के पूजा किए लोग अपने दिन की शुरुआत तक नहीं करते। तो क्या है पूरी खबर आपको हम बताते हैं, मगर उसके पहले नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। देश में छिहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा है, लोग आजादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं। वहीं दूसरी ओर हर घर तिरंगा अभियान को लेकर भी लोगों में आपको उत्साह देखने को मिल रहा होगा। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे समुदाय के बारे में बताएंगे जो आज से नहीं बल्कि आजादी के पहले से ही हर घर तिरंगा अभियान की शुरुआत कर चुके हैं। इतना ही नहीं बल्कि तिरंगा की पूजा की जाती है और साथ में महात्मा गांधी जी की भी पूजा होती है और सभी लोग अपने दिन की शुरुआत तिरंगा पूजन से ही करते हैं। झारखंड में टाना भगत नाम के एक जनजाति समुदाय के लोग हैं जो पिछले सौ साल से भी ज्यादा समय से अपने घर पर तिरंगा की पूजा करते हैं और उनकी दिन की शुरुआत ऐसे ही होती है तिरंगा पूजन से। और उनकी आस्था इसमें इतनी ज्यादा गहरी है कि तिरंगा का पूजा किए बिना अन्न तो दूर की बात है, जल तक ग्रहण नहीं करते। वैसे तो देश को आजाद हुए छिहत्तर साल हो गए हैं, लेकिन झारखंड के इस समुदाय ने साल उन्नीस सौ सत्रह से ही तिरंगा और महात्मा गांधी को देव पुरुष के तौर पर मानने लगा था और उनकी पूजा करने लगा था। इनके घर के अगर आप आंगन में जाएंगे तो आंगन में आपको तिरंगा मिलेगा और उस तिरंगे में अशोक चक्र नहीं बल्कि चरखा का चिन्ह आपको नजर आएगा। आपको बता दें, आजादी के आंदोलन के समय तिरंगे में अशोक चक्र नहीं बल्कि चरखा चिन्ह होता था, लेकिन बाद में उसे बदलकर अशोक चक्र कर दिया गया। लेकिन आज भी टाना भगत समुदाय के द्वारा चरखा चिन्ह वाले तिरंगा का ही पूजा किया जाता है और इसी समुदाय ने हर घर तिरंगा हर हाथ तिरंगा का मंत्र लेकर तिरंगा के साथ महात्मा गांधी की पूजा आज भी हर रोज करता है। समुदाय के लोग गांधी जी को अपना आदर्श मानते हैं और उनके राह पर ही इस गांव के लोग चलते हुए आज भी सफेद खादी के कपड़े और गांधी टोपी पहनते हुए आपको नजर आएंगे। यही इनकी पहचान बताई जाती है। उनका रहन सहन भी काफी ज्यादा सरल है और ये मांसाहार और शराब के सेवन से भी दूर रहते हैं। मतलब ये है कि गांधी जी की कही हर एक बात का ये लोग पालन करते हैं। शुद्ध शाकाहारी भोजन करते हुए अपने आंगन में बनी पूजा धाम में तिरंगे के साथ साथ महात्मा गांधी जी की पूजा करते हैं, उनको अपना गुरु मानते हैं। चतरा के सरैया गांव के रहने वाले एक व्यक्ति का कहना है कि चरखा वाले तिरंगा को वो लोग अपना धर्म मानते हैं और इसीलिए वो अपने दिन की शुरुआत ही तिरंगा की पूजा से करते हैं। टाना भगत एक पंथ है जिसकी शुरुआत साल 1914 में की गई थी। इस समुदाय के द्वारा समाज के लोगों को एक नई और अलग जीवन शैली को स्वीकारने पर मजबूर किया गया था। मांस, मछली, पशु बलि, जीव हत्या, भूत प्रेत के अंधविश्वास, शराब सेवन के विरुद्ध में मुहिम की शुरुआत भी की गई थी और उनका अभियान असरदार भी साबित हुआ था, जिसके बाद इनको टाना भगत कहा जाने लगा। ब्रिटिश हुकूमत से भी छुटकारा पाने के लिए आंदोलन उनके द्वारा किया गया था और अब यही समुदाय है जो आज से नहीं बल्कि 100 सालों से भी ज्यादा समय से हर घर तिरंगा, हर हाथ तिरंगा मंत्र के साथ अपने जीवन में आगे बढ़ रहा है और देश की आजादी महोत्सव को मना रहा है। बाकी अब आप बताइए, आप हर घर तिरंगा अभियान का हिस्सा बने हैं या नहीं? कमेंट में बताएं, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों को जानने के लिए देखते रहिए जनता जंक्शन। कैमरे के पीछे विशाल थे और मैं आपके साथ वंदना। धन्यवाद।